Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे israel का जो Pager अटैक हुआ है उसको लेके। ये अटैक हुआ है hezbollah के ऊपर। अचानक से ये Pager में एक रिंग हुआ और कुछ सेकंड बाद ये सारे जो पेजर्स थे ये फट गया है और मोर देन 3000 hezbollah जो है वो लोग इंजर्ड हुए हैं, वो भी काफ़ी सीरियसली। तो अगर देखा जाए इस इंसिडेंट के बाद बहुत सारा क्वेश्चन अराइज होता है, एक एक करके सबका आपको आंसर करेंगे। तो पहला जो क्वेश्चन है एग्जैक्टली ये Pager क्या है। Pager एक ऐसा डिवाइस है जिसको यूज करके आप टेक्स्ट मैसेज और वॉइस मैसेज आप सेंड कर सकते हैं। 1921 में Pager इन्वेंट हुआ था, उसके बाद 1950 से 1960 तक ये जो Pager है इसको डेवलप किया गया है। और अगर हम लोग देखें 2000 तक ये Pager का जो यूसेज था ये था पूरा दुनिया में। एक टाइम में हर कोई ये Pager यूज़ करता था, मगर जब से स्मार्टफोन आना स्टार्ट कर दिया या फिर मोबाइल फ़ोन आना स्टार्ट कर दिया, उसके बाद ये धीरे धीरे ये जो Pager का यूसेज है ये घटता गया। और आज के डेट में अगर देखा जाए दुनिया में ये Pager जो है ये लिमिटेड यूज़ होता है, मगर उनमें से सबसे ज़्यादा जो यूज़ करते हैं वो है hezbollah. क्योंकि hezbollah को अगर कहीं से भी किसी को कम्युनिकेट करना है तो जो मेजर डिवाइस या, या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के ऊपर hezbollah भरोसा करता है वो है Pager. तो इसके पीछे एग्जैक्टली रीज़न क्या है? रीज़न दो है। पहला जो है कि ये जो Pager है इसको हैक नहीं किया जा सकता। आगे अगर आप इस Pager को हैक करने का कोशिश करें at that point of time आप कभी भी इस Pager को हैक नहीं कर पाएंगे। तो जो ये Pager यूज़ कर रहे हैं वो लोग क्या मैसेज भेज रहे हैं, चाहे वो वॉइस मैसेज हो या फिर टेक्स्ट मैसेज हो, वो मैसेज आप डिकोड नहीं कर पाएंगे। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए ये Pager का जो कॉस्ट है ये काफ़ी कम है। आज के डेट में ये Pager ज़्यादातर कंट्रीज़ में मिलता नहीं है, मगर मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ इसका कॉस्ट विद इन 1000 के आसपास ही होगा। तो ये सब सुनने के बाद आपके मन में जो नेक्स्ट क्वेश्चन अराइज करेगा कि भाई ये कौन किया और कैसे किया। अगर हम लोग hezbollah का बात माने तो ये जो क्या है ये israel का जो Mossad है उन्होंने अपने तरफ से किया। अब Mossad कैसे ये कर सकता है, एक Pager को ब्लास्ट करके मोर देन 3000 जो hezbollah है उन लोगों के ऊपर अटैक करना, ये जो टेक्नोलॉजी है एग्जैक्टली ये क्या टेक्नोलॉजी है। जैसे मैंने आपको कहा कि Pager एक बहुत ही सिंपल डिवाइस है और इसको हैक नहीं किया जा सकता है। ऑन द अदर साइड एक Pager को यूज़ करके ऐसे ब्लास्ट घटाना कैसे पॉसिबल है। तो थोड़ा सा पास्ट में चलते हैं। hezbollah अपने तरफ से मैसेज भेजने के लिए Pager यूज़ करता था, ये बात Mossad को बहुत पहले से ही पता था। तो Mossad ने क्या किया, Mossad ने देखा कि hezbollah जो है ये Pager कहाँ से खरीदता है। ताइवान का एक कंपनी है जो ये Pager मैन्युफैक्चर करता है, उसके बाद वो एक्सपोर्ट करता है और hezbollah वही Pager को खरीदता है और आगे जाके वो अपना पूरा टीम में डिस्ट्रीब्यूट कर देता है।
तो ताइवान और इसराइल का रिलेशन अगर के डेट में अगर हम लोग देखें बहुत ही अच्छा है, उतना कुछ खास दोनों कंट्री में प्रॉब्लम नहीं है। तो जैसे भी हो Mossad वो कांटेक्ट किया और उन लोगों को कन्विंस किया कि भाई आप लोग जब ये मैन्युफैक्चर कर रहे हो उसमें हम लोग एक अलग सा छोटा सा डिवाइस इसके अंदर लगा देंगे। अब वो डिवाइस आगे जाके क्या काम करेगा ये किसी को पता नहीं था एक्सेप्ट Mossad. तो जो कंपनी था हो सकता है कि उन लोगों को कुछ पैसा दिया है या फिर वो कंपनी इसराइल ने खरीद लिया है और उसके बाद उन्होंने अपने तरफ से ये मैन्युफैक्चरिंग किया है। एग्जैक्टली क्या हुआ है ये कम्प्लीटली अगर किसी को पता है वो है ताइवान और इसराइल के Mossad को। इसके बाद Mossad वहाँ अपने तरफ से ये Pager मैन्युफैक्चरिंग किया जिसमें एक अलग सा डिवाइस जो है वो लोग ऐड कर दिया वो जो Pager है उसके अंदर ही। और उसके बाद ये कंपनी अपने तरफ से ये Pager को एक्सपोर्ट किया और hezbollah ने अपने तरफ से ये Pager खरीदा और अपने टीम में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। अब बहुत दिन से ये जो Pager है ये hezbollah में जो मेंबर है वो लोग यूज़ कर रहे थे। अचानक से 17 सितंबर को देखा गया कि ये जो Pager है इसमें एक अलग सा रिंग हो रहा है। तो हर कोई अपना Pager जो है किसी के फ्रंट पॉकेट में है, किसी के बैक पॉकेट में है, किसी के शर्ट के पॉकेट में है, किसी के हाथ में है, और कोई कोई होता है कि अपने बेल्ट से उसको टांग को भी रखा है। तो वो लोग अपने जो Pager है उसको हाथ में लिया, इनमें से बहुत कोई, और वो लोग देखा कि भाई क्या मैसेज आया और अचानक से ये साउंड क्या है। कुछ देर तक बीप हुआ, कुछ सेकेंड तक, और उसके बाद अचानक से ये जो Pager है ये फट गया। तो सोचिए कि अगर आप मोबाइल देख रहे हैं तो हम लोग क्या करते हैं, मोबाइल देखने के टाइम में हम लोग का जो हाथ है हम लोग के आंख के सामने रखते हैं कि उस टाइम में हम लोग मोबाइल को देखने एग्जैक्टली मोबाइल में क्या हो रहा है। तो सेम हुआ Pager के साथ। और जब pager blast किया तो किसी के फ्रंट पॉकेट में, किसी के बैक पॉकेट में, किसी के आंख में, किसी के शर्ट के जो पॉकेट है उसमें ये ब्लास्ट किया, जिसके वजह से अगर आप देखें ये वीडियो जो है आपको अवेलेबल हो जाएगा अगर आप नेट में सर्च करेंगे तो उन लोगों का जो बॉडी है उसमें छेद हो गया है, इस लेवल पे ये ब्लास्ट था। तो ये सब देखने के बाद आप घबरा जाएंगे कि भाई ऐसे भी कैसे हो सकता है। एग्जैक्टली Mossad ने क्या किया था, Mossad ने उस Pager में एक ऐसा डिवाइस ऐड किया था जो डिवाइस के वजह से जो Pager का बैटरी है लिथियम आयन, उसको यूज करके ये जो बैटरी है लिथियम आयन इसको ब्लास्ट किया गया, जिसके वजह से ये टोटल जो इंसिडेंट है ये आगे जाके हो सका। तो ये देखने के बाद दुनिया पूरा हैरान हो गया कि भाई ऐसा भी हो सकता है। और Mossad ने क्या किया, ये तो एकदम नेक्स्ट लेवल गेम जो है Mossad इस बार खेल दिया। और hezbollah जो है अपने तरफ से पूरा हैरान हो गया, क्योंकि आज के डेट में अगर देखा जाए hezbollah के जो सुप्रीम लीडर्स है वो लोग भी Pager यूज करते हैं to communicate with other people. तो नो डाउट ये Mossad का अनदर विक्ट्री है, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि Mossad जो भी करते हैं वो अनोखा होता है, और इस बार जो Mossad ने किया ये भी अनोखा है। हो सकता है कि आने वाले कुछ सालों में हर कोई इसको लेकर स्टडी करे और वो लोग जानने का कोशिश करे कि कैसे ये अटैक पॉसिबल हुआ Mossad के द्वारा। ऑन the other side ये जो इंसिडेंट है इसका जो इफेक्ट है ये दुनिया को पूरा घबरा दिया है, क्योंकि आज के डेट में अगर हम लोग देखें हर कोई जो है हर किसी के पास एक से भी ज़्यादा स्मार्टफोन अवेलेबल है दुनिया भर में। हर कोई अपने तरफ से स्मार्टफोन यूज़ कर रहा है या फिर डिफरेंट जो इलेक्ट्रिक डिवाइस है वो यूज़ करता है। ज़्यादातर जो स्मार्टफोन है ये एक ही कंट्री में मैन्युफैक्चरिंग नहीं होता है। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग इंडिया में ही देखें, इंडिया में हम लोग जो स्मार्टफोन यूज़ करते हैं उनमें मेनली दो तरह का ऑपरेटिंग सिस्टम रन होता है। एक है आपका एंड्रॉयड और दूसरा है आईओएस। जो पहला ऑपरेटिंग सिस्टम है वो आपका गूगल मैन्युफैक्चर करता है जो कि यूएस बेस्ड कंपनी है, और जो दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम है वो आपका है आईओएस जो आपका एप्पल मैन्युफैक्चर करता है, वो भी है यूएस बेस्ड। तो इन फ्यूचर जाके अगर यूएस के साथ इंडिया का रिलेशन ठीक ना रहा तो क्या वो लोग हम लोगों के ऊपर भी ऐसा कुछ कर सकता है? आपको ये सोच के घबराने का कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये जो मेजर इशू हुआ है इसमें क्या होता है एग्जैक्टली ये हार्डवेयर का इशू है। कभी भी कोई मोबाइल में अगर सॉफ्टवेयर में कुछ चेंजेस किया जाता है उसके वजह से ये फट नहीं सकता है। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग लॉन्ग टर्म में देखें तो आज के डेट में इंडिया अपने तरफ से डिफरेंट टाइप ऑफ जो मोबाइल है वो इंडिया में ही मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। तो एक चीज़ में हम लोग थोड़ा सा सेफ महसूस कर सकते हैं कि अगर इंडिया के अगेंस्ट में ऐसा कुछ स्टेप ले कोई भी कंट्री तो at that point of time India के पास चांस है कि भाई जो मोबाइल इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है वही हम लोग खरीदेंगे। हो सकता है जो टेक्नोलॉजी है वो बाहर का है, मगर सिर्फ ऑपरेटिंग सिस्टम के भरोसे ऐसा कोई ब्लास्ट पॉसिबल नहीं है। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। ऐसे ही बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में मैं अलग अलग सा वीडियो बनाता हूँ। मेरा YouTube channel that is Atanu Paul, A T A N U space P A U L में जाके आप different type of interesting video देख सकते हैं। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है, आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है कि एग्जैक्टली आपको क्या देखना अच्छा लगता है वो उनको पता चलता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहता है। और जब भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिए, क्योंकि वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है। जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू।